कोटा संभाग के जालावार जिले के खानपूर में थानाधिकारी द्वारा पटवारी को गिरफतार किये जाने के मामले ने तुल पकड़ लिया है। विरफतारी से नाराज पटवार संग और कानुनगो संग 6 फरवरी से कार्य बहिशकार पर है और अब पुरे राजस्थान के पटवारी और कानुनगो कार्य बहिशकार पर चल रही है। दरसल खानपूर के थानादिकारी महिंद्र मारू ने नामांतरन तर्मीम वर सेग्रिगेशन के एक मामले में कार रवाई करते हुए पटवारी पुरनमल मीना को गिरफतार किया था। इसके बाद से ही पटवारी को बेगुनाह बताते हुए पटवार संग आंदोलन पर उतर गया और उसमें कानुनगो संग भी शामिल हो गया। खानपूर से चला यह आंदोलन कोटा संभाग होता हुआ पुरे प्रदेश में फैल गया। फिलहाल पुरे राजस्थान के पटवारी और कानुनगो थानादिकारी को निलंबित करने की मांग पर कार्य बहिशकार पर है। पटवार और कानुनगो संध में संभागी आयुक्त को मुख्य सचेव के नाम ग्यापन सौपकर खानपुर थानाधिकारी महिंद्र मारू को निलंबित करने की मांग की है ये एसेचो खानपुर द्वारा हमारे पटवारी पूरणमन मेना को 25 जनवरी को गिरफतार किया गया है फरजी मुकदमा बनाकर उसके लिए हम आंदोलन रथ है 28 जनवरी से पूरा जलावार जिला और उसके बाद 6 फरवरी से पूरा कोटरा संभाग इसको लेकर आंदोलन रथ है यदि सीगरी हमारी संगटन की दो मांग है यदि सीगरी ऐसे चो महेंदर मारूक निलंबट नहीं किया जाता है और तर्मीम नामांत कंड के लिए यदि हमें पुलिस कारवाई से हमें मुक्ति निदिलाई जाती है और इस परिपतर राज सरकार जारी ने किया जाता है तो ये आंदोलन तेज गती से किया जाएगा और तर्मीम नामांत कंड को लेकर तो पुरे राजस्तान के पटवारी से जुड़ने वाले है जालावार जिला 26 तारीक से इसमें आंदोलन रहत है 25 जनवरी से और इसमें 6 परवरी से पूरा कोटा संबाध इसमें आंदोलन रहत है कारे वाइसकार है हमारा सामुए काकास लेते हुए कारे वाइसकार है हरियों बारगाव कटवार संग कोटा संबाध संगर समितियत यह